कैसे हैं आप सबसे पहले इस चानल के देखिने वाले जितने भी शुरूता हैं सबको नौरात्री की धेर साई सुपकामना धेर सारी बधाईयां की मातारानी सब के घर में आए और आप सब कुसल मंगल में रहें थाकि हमारी जीवन भी गुर्शाही को सलता तो साथ सलते हैं अच्छा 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 और प्रदीव जी और पराग जी लिटी चोखा रिलीज पर है बस उंगलियों पर गिने जा सकते हैं दिन तो क्या तैयारिया चल रही है आपनों बताए नहीं होती है यह हमारे राज्य की सबसे अच्छी होजान है इसके तैयारी के लिए ज्यादा समागरी जुटाने की जरूत नहीं होती है यह इतना स्वादिष्ट है और यह लिटी चोखा सिरिप है लिटी चोखा ही नहीं मुझे लगता है कि जमिन से जुड़ ही कहानी है हमने किसान के इतनी परिशानिया है तो हम देखिए नेता तो है नहीं कि हम अपने परल्या मेट में आवाज उठाएंगे यह संसद्भवन में हम इस बात को बोलेगा हम एक आटिष्ट कलाकार हैं तो हमारे पास एक ही माध्यम है जो सिनेमा है परदे हैं तो उस परदे के माध्यम से यह प्राग पाटल जी यह परूशर है तो हम किसी की समस्या को परदे के माध्यम से ही दुनिया को बता सकते हैं कि हां यह सिरिफ आपी का कश्ट नहीं पुरे देश की समस्या है तो यह पुरे देश की समस्या है जो किसान है क्योंकि मुझे लगता है कि दवा के बिना हम जी सकत बट अन के बिना इस धर्ती पे कुई नहीं सकता है पुरी धर्ती की बाग कर रहा हूं चाहे वह अमिरका हो या अस्ट्रलिया हो या चाहिना हो दुनिया कि कोई भी राज यह हो देश हो मुझे लगता है कि किसान अगर नहीं है तो हमारा अस्तित्व नहीं है हम कमाते हैं क्या तो इसलिए हर्कुरे किसानों को सम्मान है और मेरे किसान के बेटा होने के नाते मेरे पास जो जरिया है उस जरिया के वज़से मैं जाना जाता हूँ तो हमारे पास जो माध्याम है उसी माध्याम से किसानों की समस्या को मिने दुनिया के बीच में दखी पराग जी क्या थीट कि तारीक का डेट होगा मुबएखा कि 22 से यहां पर सिनिमा घर फोल रहे हैं गुजराथ 15 तरह जी प्रदीब जी का तयारिया पूरी कर देगी है फिल्म के रिलीज को लेकर क्योंकि बड़ी फिल्म है तो इसके लिए रिलीज की जो तयारिया हो वो भी ग्रैंड ही होंगे हाँ बिल्कुल सारे जेगा हमारे थेटर से भूख है और जो इन्होंने प्राग और इंटर्रैक्ट करते थे ओडियंस के साथ ऐसा होगा देगी कुछ सिनेमा होते थे जो सिनेमा उसलायग नहीं बनती है कभी-कभी आदमी परमोड करता है तो कुछ सिनेमा ऐसे बन जाते है कि हमारे वीच की समस्या होती है और कोबिट को ध्यान देते हो सबके अपने मैं पुस्क्ता कितनी इस अगर चीजी है अगर हमें परमिशन में जाता है तो मैं जरूर लोगों से मिलने के को श्म करूं नहीं है। कि मुझे अच्लाइटा यह अजिता है कि उनके बीच में जाता हूं अपनी कीवषी चीज़ों को बताता हूं। तो मुझे अच्छा रगता है कि मैं उनके बीच में जाओं लेकि उसके लिए बहुत सारी प्रतिकिरिया हो जाती है आज कि कोबिट जब से आया है तब से बढ़ा कुछ सोच की करना पड़ता है भीड़ वाली जगह पे हमें थोड़ा सा रोक रहता है कि आप नहीं जा सकते है तारिकरम के भी लिए बहुत ज़्यदा प्रप्लम हो रहा है तो कोबिट जब तक मुझे लगता है कि वेक्सिकलेशन क्या हो जाएगी और शायद कोबिट के जू नियावे प्रोटोकॉल है वो कहीं न कहीं शायद उन्हें नुक्सान पहुंचे है आपकी ही फिल्में बैक जब से फिर से ठीटर कुला है उसके बाद आपकी ही फिल्में खेसारिलाग के फिल्में रिलीज रही हो बहुत ज़्यादा ओडियस का प्यार मिल रहा है इस पे आपकी रिएक्शन देखी ऑडियस क्या होती है कि हमारे जिसे मंदर का गए खूलता है मुझे लगता है कि बड़ा भक्त होता है कि जहां चाहता है अपने भगवान को बला लेता है तो हमारी भक्ती में इतनी सक्ति है ज़िए हमारे लिए भगवान हमेशा हॉल के दर्वाज़ के आते हैं और हमें सरधा का फूल और असिरवाद चुपा कर जाते हैं तो मैं लगता है चुरी चुपके चुपके का भी बहुत बड़ा इनिश्या हो रहा बाप जी का बहुत बड़ा इनिश्या हो रहा और हमारे तुझे लगता है कि लेटी चुखा भी उससे बहुत बहतर होगी क्योंकि उसमें लटे क समस्या थी। चुरी चुपके चुपके में एक भीगड़ेल लड़की समस्या थी विहाल जो लंडन में रहते हैं। नहीं है। तो उस समस्यास वृब कुछी है उल्जी हुई वह खायन हें। यह एक किसांका समस्या थी। तो यह पूरे देश की समस्या है, तो मैं कोशिस यह करता हूँ, कि मैं जभी कोई काम करूँ, तो उसमें समस्या ऐसी हो, जिसे उबरा जाये, और दुनिया को पता चलने चाहिए, कि हमारा देश अभी बहुत पीछे, और हमारा खास करके भी हार राज, जहां पर रुजगार क कि यह हुँजदा प्रॉबलम है, तो वह बहुत जरूरी है, तो हमारी कोशिस, हमें दुनियों प्यार इतनी लेती है, तो हमारा भी देश बनता है, कि अबने राज एके लोग की समस्या पुरे दुनिया को दिखाए देए.